वन्दे मातरम् वन्दे मातरम्।
हिंद। आज पॉलिटी के सिलेबस को आगे बढ़ाते हुए पहले वाले वीडियो में मैंने पॉलिटी का जो सीरीज शुरू किया था उसमें भाग एक समाप्त कर दिए थे। तो आज जो शुरुआत करते हैं भाग दो। इस भाग में जैसे भाग की संख्या 22 है तो भाग एक एक से लेके चार तक जिसमें अनुच्छेद था वो समाप्त हो गया था। आज भाग दो पढ़ाएंगे, इसमें अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह तक का चर्चा किया गया है। और आखिर भाग दो में किस चीज़ का चर्चा किया गया है, तो नागरिकता से संबंधित। भाग दो में जो है नागरिकता से संबंधित आपको चर्चा किया गया है। ये नागरिक और नागरिकता क्या होता है पहले हम समझेंगे कि ये नागरिक क्या होता है और ये नागरिकता क्या होता है। बहुत से आप लोग इसके पिछले साल आपने लगातार इस चीज़ को सुना था कि एनआरसी, सीएए ये सब जो बिल आ रहा था तो क्या है, सब के बारे में इसी चैप्टर में विस्तार से हम जानेंगे। पहले देखिए, पहले हम समझते हैं नागरिक। देखिए नागरिक क्या है कि इस देश में रह रहा हर व्यक्ति, इस देश में माने अपने भारत में रह रहा हर व्यक्ति जो उसको देश की सदस्यता ग्रहण हो और वह संविधान के प्रति पूर्ण आस्था रखता हो तो उसे हम नागरिक कहते हैं। जैसे हम हैं तो हम भारत देश में रहते हैं, भारत की सदस्यता हमको मिला हुआ है और हम अपने संविधान के प्रति पूरा आस्था रखते हैं और विश्वास रखते हैं, तो हम नागरिक कहलाएंगे। और ये नागरिकता क्या है, ये नागरिक दूसरा चीज हुआ। अब नागरिकता क्या है कि यह एक ऐसा चीज है जो संविधान हमको यानी देश हमको यानी यहाँ के देश में रहने वाले जो मूल निवासी है, नागरिकता हम उसको कहते हैं कि देश में रहने वाले मूल मूल निवासी को एक विशेष प्रकार का अधिकार दिया जाता है। वह विशेष प्रकार का अधिकार ऐसा अधिकार है जो विदेशी नागरिक को नहीं दिया जाएगा। कहने का अर्थ है, मान के चलिए हम हैं तो हम देश का नागरिक है तो हमको ये संविधान जो है, भारत जो है एक अधिकार देगा और ये जो अधिकार है सिर्फ जो निवासी है यानी जिसको नागरिक नागरिक यहाँ का है उसी को मिलेगा, किसी विदेशी नागरिक को नहीं मिलता है। और वो जो अधिकार है वही अधिकार आपको मिलेगा जो संविधान में इसका चर्चा किया गया है, वही अधिकार आपको मिलेगा। तो पहले हम समझते हैं नागरिक के बारे में। आपको बता दिए थे कि यह देश में निवास करने वाला हर व्यक्ति जो देश की सदस्यता ग्रहण किया हुआ हो और वो संविधान में क्या रखता हो, आस्था रखता हो, वो नागरिक कहलाता है। सबसे पहले हम जानेंगे नागरिकता। देखिए हमारा जो संविधान बना है वो बहुत सारे देशों का मिश्रण है, कहीं कहीं से लेकर उसको बनाया गया है। तो पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपसे यही पूछेगा कि ये नागरिकता संबंधी जो भी है प्रावधान कहाँ से लिया गया है, तो ये ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। दूसरा जो है भारत में जो है एक हरी नागरिकता। अब यहाँ समझिए एक हरी और दोहरी नागरिकता क्या होता है। देखिए हम बात किए थे पहला चैप्टर में तो बताए थे कि भारत जो है संघ है और अमेरिका भी एक क्या है, संघ है, लेकिन संघ में भारत यूनियन है, वो फेडरेशन है। जो यूनियन वाले देश होते हैं उसमें राज्य को पूरा पावर नहीं है, लेकिन जो फेडरेशन वाले यानी अमेरिका में जो होते हैं उनमें राज्य में को एक विशेष प्रकार की शक्ति दिया हुआ रहता है। तो हमारे यहाँ जो है एक हरी नागरिकता है। कहने का अर्थ है कि अगर हम बिहारी हैं, बिहार के हैं, तो कहीं भी ये चीज़ का आप जिक्र नहीं कर सकते हैं कि आप बिहारी हैं। आपके पास एक ही नागरिकता है कि आप इंडियन हैं। आपके पास एक ही नागरिकता मिलेगा, वो भी इंडिया का। आपको राज्य की, जिला की और ये सब की नागरिकता नहीं मिलता है। लेकिन जो फेडरेशन वाले में या खास करके अमेरिका में ये जो नागरिकता है वहाँ दोहरी नागरिकता होता है। कहने का अर्थ है कि राज्य अपना अलग नागरिकता आपको देती है और देश आपको अलग नागरिकता देती है। तो यही चीज़ है कि भारत में कैसी नागरिकता है, तो एक हरी नागरिकता कहाँ से लिया गया, ब्रिटेन से। और पहले ही बता दिए हैं कि ये यहाँ के रहने वाले मूल निवासी को विशेष अधिकार दिया रहता है, वो अधिकार जो संविधान में क्या हो, निर्धारित हो, और ये गैर नागरिक यानी जो नागरिक नहीं है उसको नहीं दिया जाता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आपको आधार कार्ड बनाया रहता है, आधार कार्ड सिर्फ नागरिक जो रहेंगे उनका बनेगा। देश के जो प्रमुख पद होते हैं, संवैधानिक पद, जैसे राष्ट्रपति हो गए, राज्यपाल हो गए, न्यायाधीश हो गए, एटसेट्रा, और भी जैसे पद जो हैं वो सिर्फ यहाँ के रहने वाले नागरिक को यानी नागरिकता जिनको मिला रहता है सिर्फ वही ये सब पोस्ट पे जा सकते हैं, अन्यथा विदेशी यानी गैर नागरिक को ये सब सारी सुविधा नहीं मिलती है। तो ये था थोड़ा सा कॉन्सेप्ट नागरिक के बारे में। अब हम पहले बताए थे कि नागरिकता में आपको अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह तक, अब इसको आप उदाहरण के तौर पर समझते रहिएगा कि पाँच से ग्यारह तक में क्या चर्चा किया गया है। देखिए शुरुआत करते हैं, पहले आपको जानना होगा कि अनुच्छेद पाँच से लेकर आठ तक का जो चर्चा किया गया है उसका वर्तमान में कोई औचित्य नहीं है। ये उस समय के यानी कि जब हमारा भारत आज़ाद हुआ, आज़ाद हो गया, उसके बाद जब संविधान निर्माण की प्रक्रिया शुरू हो गई तो हमारा संविधान जो है 26 जनवरी 1950 को बन के पूरा ये लागू हो गया था। 26 जनवरी को क्या हो गया, जब संविधान लागू हो गया तो सवाल उठा कि किसको नागरिक कहेंगे किसको नहीं कहेंगे। तो वर्तमान परिदृश्य को देखते हुए ये चार अनुच्छेद को लाया गया था। बारी बारी से आप समझिए। देखिए अनुच्छेद पाँच में कहा गया है कि जब संविधान मेरा प्रारंभ हुआ था, तो प्रारंभ कब हुआ, 26 जनवरी 1950। जब संविधान मेरा प्रारंभ हुआ तो प्रारंभ के समय दिया गया नागरिकता, कहने का अर्थ है कि जब मेरा संविधान प्रारंभ हुआ और जो देश में था उसको नागरिकता दिया जाएगा। तो यहाँ पे समस्या हो जाएगा कि मान के चलिए 26 जनवरी 1950 को देश में जो लोग हैं उनको नागरिकता, यहाँ के जो मूल निवासी थे उनको नागरिकता दे दिया जाएगा। तो क्या विदेशी भी तो कुछ लोग हो सकता है कि आए होंगे, तो क्या हम उनको भी नागरिकता दे देंगे? तो नहीं। तो उसके लिए कंडीशन है कि ये जो शुरुआत है अनुच्छेद पाँच, ये संविधान जब प्रारंभ हुआ था तो उस समय नागरिकता की चर्चा करता है। तो उसका तीन कंडीशन है। देखिए, या तो उसका जन्म क्या हो गया हो, भारत। हम लोग को नागरिकता किस आधार पे मिला है? तो जन्म के आधार पे। हम लोग को अलग से नागरिकता लेने की जरूरत पड़ा नहीं, क्योंकि हम लोग का जन्म कहाँ हुआ था? भारत। तो जो लोग का जन्म भारत में हुआ था तो उसके आधार पर उसको नागरिकता दिया जाएगा। दूसरा है माता पिता के जन्म। कहने का अर्थ है कि जब स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ी जा रही थी तो जरूरी नहीं है कि वहाँ अपने भारत में ही लड़ाई, बहुत सारे कुछ ऐसे वीर सपूत थे जो विदेशों में यानी भारत से बाहर रह के स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ रहे थे अंग्रेजों के खिलाफ। तो क्या जब वो बाहर लड़ रहे थे तो उनका भी वहाँ संतान हुआ होगा? क्या उनका जब संतान हुआ तो उनको आप नागरिकता नहीं दीजिएगा? तो उनको भी आप नागरिकता दीजिएगा। कब दीजिएगा? कहने का अर्थ है कि जो क्रांतिकारी बाहर निवास कर रहे थे तो उनका जो पुत्र हुआ या पुत्री हुआ तो उस पुत्र या पुत्री को कब नागरिकता मिलेगा? कि यानी कि उस पुत्र यानी उसके संतान में, संतान के या तो माता या पिते, पिता दोनों में से किसी एक का जन्म अगर भारत में हुआ है तब उसको क्या कर दिया जाएगा? नागरिकता दे दिया जाएगा। पहला क्या था कि जन्म की कहाँ होना चाहिए? भारत। दूसरा क्या है, या तो माता या पिता दोनों में से किसी एक का जन्म कहाँ हो? भारत में। या तीसरा कंडीशन था कि संविधान मेरा जब लागू हुआ था 1950, उससे पाँच साल पहले से कोई व्यक्ति अगर भारत में निवास कर रहा हो या रह रहा हो तो उसको जो है भारत का क्या दिया जाएगा? नागरिकता दिया जाएगा। तो ये अनुच्छेद पाँच में था। अब छः और सात समझिएगा, छः समझिएगा उससे रिलेटेड है सात। छः में कहा गया अनुच्छेद छः में कि पाकिस्तान से भारत आए लोगों को नागरिकता। अब सवाल उठता है कि भारत जब मेरा विभाजन हुआ था तो बहुत से लोग को पहले भी पता चल गया था, चल ऐसा आशंका हो गया था कि देश का टूटने वाला है, तो अपने अपने सुविधा के अनुसार कितना भारत में रह गए और कितना पाकिस्तान में रह गए। तो जो लोग पाकिस्तान में चले गए थे, तो जो लोग पाकिस्तान में चले गए लेकिन बाद में उनको ऐसा लगा कि नहीं, हमको जो है पाकिस्तान से अच्छा हमको इंडिया लग रहा है, तो पाकिस्तान से कहाँ आ गए थे? इंडिया आ गए थे। तो उनसे संबंधित नागरिकता का प्रावधान किया गया है अनुच्छेद छः में। क्या कहा गया है इसमें? दो बात का चर्चा किया गया है। एक डेट को यहाँ मेंशन किया किया गया है उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस। भारत और पाकिस्तान के बीच एक अनुमति पत्र बना था, वो अनुमति पत्र एक इसी डेट को बना था, इसलिए मेंशन किया गया है इसी डेट को रिलेट करके। देखिए, अगर पाकिस्तान से भारत जो व्यक्ति आए थे तो उनसे नागरिकता के संबंध में चर्चा किया गया। तो दो बात है, या तो इसके पहले आए होंगे, 19 जुलाई 1948 के पहले आए होंगे तो उनके लिए तो कोई दिक्कतें नहीं है, उनको तो डायरेक्ट नागरिकता मिल जाएगा। क्या हुआ होगा जब 19 जुलाई 1948 के बाद आए होंगे, तो जो लोग 19 जुलाई 1948 के बाद आए थे तो उनको इनके जैसे नागरिकता नहीं मिला, ऑटोमेटिक नहीं मिला होगा। उनके लिए पहले वो छः महीना देश में निवास करेंगे और छः महीना देश में निवास करने के बाद आपको रजिस्ट्रेशन यानी क्या किया जाएगा, आपको पंजीकरण करना होगा नागरिकता के लिए, तब आपको नागरिकता दिया जाता। तो ये था अनुच्छेद 6 में चर्चा। अब समझिए अनुच्छेद 7 में क्या कहा गया था। अनुच्छेद 7 में कहा गया था कि जब मेरा भारत आज़ाद हुआ 1947 के बाद, तो जो लोग पाकिस्तान चले गए थे उनकी भारत की नागरिकता क्या हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। लेकिन क्या जब कुछ लोग सैंतालीस के बाद जब पाकिस्तान चल गए, जब पाकिस्तान में टॉर्चर होने लगे, तो उनको ऐसा लगा नहीं हमको पाकिस्तान से अच्छा भारत है, हमको भारत में वापस आना चाहिए, तो क्या भारत सरकार उनको नागरिकता नहीं देती? देती। तो उनके लिए यहाँ प्रावधान किया गया है कि जो लोग पहले कहाँ चले गए थे, भारत से पाकिस्तान चले गए थे, और फिर वो पुनः कहाँ लौट के आए, भारत में, तो ऑटोमेटिक उनको नागरिकता नहीं दिया जाएगा। उनके लिए वही प्रावधान लागू होगा जो अनुच्छेद 6 में कहा गया था, जो 1948 के बाद आए थे। 1948 के बाद जो आए थे उनको 6 महीना रहना पड़ा था ना, फिर रजिस्ट्रेशन करना पड़ा था ना। वही हाल यहाँ हुआ, जो लोग पहले भारत से पाकिस्तान चले गए और फिर पाकिस्तान से कहाँ आ गए, भारत, तो भारत सरकार भी उनको नागरिकता उनको देती कब, जब छः महीना आप यहाँ देश में रहिए और तब आप पंजीकरण यानी रजिस्ट्रेशन के लिए क्या करिए, फॉर्म फिलअप करिए, तब आपको नागरिकता दिया जाएगा। तो अनुच्छेद छः क्या है, पाकिस्तान से भारत आए व्यक्ति के लिए। सात क्या है, भारत से पाकिस्तान गए व्यक्ति के लिए। अब जो है अनुच्छेद आठ, अनुच्छेद आठ में समझना है कि बहुत सारे ऐसे लोग थे, निवासी ऐसे थे जो भारत से बाहर निवास कर रहे थे, नौकरी के लिए, विदेशी भ्रमण कर रहे थे। तो क्या जब मेरा भारत आज़ाद हुआ था तब उसके बाद जो है जब लोग वहाँ बाहर निवास कर रहे थे अनुच्छेद आठ के तहत, तो उनका जो संतान हुआ, अनुच्छेद आठ में जो कहा गया है कि बहुत सारे लोग ऐसे थे जो भारत से बाहर प्रवास कर रहे थे, निवास कर रहे थे, नौकरी के लिए, विदेशी भ्रमण करने के लिए, तो क्या उनको आप नागरिकता नहीं दीजिएगा? उनका जो संतान, पहले ही हम इसका चर्चा कर दिए थे, क्या उनका जो संतान बाहर में रह रहा था, उनके बच्चे रह रहे थे, क्या उनको नागरिकता नहीं मिलता? नागरिकता मिलता, लेकिन उनको नागरिकता के लिए दो तीन स्टेप, दो तीन प्रक्रिया पूरा करना होता।
या तो मान कहने का अर्थ है कि बाहर निवास कर रहे हैं, उनके पुत्र हैं, तो उनको दो तीन आधार पे देखिए, या तो उनके माता पिता का जन्म कहाँ होना चाहिए, भारत में, दादा या दादी का जन्म कहाँ होना चाहिए, भारत में, या नाना या नानी का जन्म कहाँ होना चाहिए, भारत में। यानी ये अनुच्छेद उसके लिए जो बाहर प्रवास कर रहा था, बाहर निवास कर रहा था, उनके बच्चों से संबंधित नागरिकता का जो प्रावधान है अनुच्छेद 8 में कहा गया है। लेकिन उनके लिए एक चीज और मेंशन ये किया गया है कि वो जिस देश में, यानी जिस देश में वो रह रहे होते हैं, तो वहाँ के दूतावास में, वहाँ के यानी इंडिया का जो दूतावास होता है, उस दूतावास में नागरिकता से संबंधित जो भी प्रावधान है वो उनको क्या करना होता है, उनको बार बार वहाँ आवेदन देना होता था, तब ये अनुच्छेद 8 के तहत उनको क्या मिलता है, नागरिकता। तो एक मिनट यहाँ से 5 से लेके 8 तक की वर्तमान में आपको जो देखा गया था उसमें चर्चा किया गया था। रिवीजन करते हैं, 5 में क्या किया गया, जब संविधान प्रारंभ हुआ उस समय की नागरिकता की चर्चा किया गया। 6 में पाकिस्तान से जब जो भारत आए थे उनसे संबंधित नागरिकता। 7 में क्या था, जो भारत से पाकिस्तान चले गए थे उनके नागरिकता। 8 में क्या कहा गया था, जो भारत से बाहर निवास कर रहे थे तो उनके जो बाल बच्चे जो उनके संतान थे उनके संबंधित नागरिकता। अब समझते हैं 9, 10, 11। देखिए अनुच्छेद 9 में कहा गया है कि अगर कोई नागरिक भारत का नागरिक है, वो विदेश की नागरिकता को ग्रहण कर लेता है, उनको भारत अच्छा नहीं लगता है या और कारण से जब वो विदेश की नागरिकता ग्रहण कर लेते हैं तो उनका जो नागरिकता है, भारत के जो नागरिकता है वो स्वतः क्या हो जाएगी, समाप्त। तो अनुच्छेद 9 में कुछ नहीं है, अगर आप विदेशी नागरिकता ग्रहण करते हैं तो भारत की नागरिकता आपकी क्या हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। 10 में कहा गया गया है कि आपकी नागरिकता बनी रहेगी। मान के चले यहाँ रहने वाला हर व्यक्ति की नागरिकता आपसे कोई नहीं छीन सकता, कोई नहीं छीन सकता। लेकिन कब नहीं छीन सकता, जब आप संविधान में जो भी प्रावधान किया गया है संविधान के विरुद्ध जाकर कोई विरोधी कार्य नहीं करे, यानी देश के विरुद्ध जाके कोई गलत काम नहीं करे, तब आपकी नागरिकता बनी रहेगी, अन्यथा आपकी नागरिकता क्या हो जाएगी, समाप्त। तो अनुच्छेद 10 में है आपकी नागरिकता क्या रहेगी, बनी रहेगी। कब, जब संविधान विरोधी कोई कार्य नहीं करिएगा। और अनुच्छेद 11 में कहा गया है कि ये इतना जो प्रक्रिया आप देख लिए नागरिकता, तो आपकी नागरिकता से संबंधित जो भी कानून है वो कानून बनाने का अधिकार संसद यानी राज्यसभा लोकसभा जो इनमें आते हैं, तो ये सब अधिकार किनको दिया गया है, अनुच्छेद 11 के तहत। और ये जो नागरिकता संबंधी जो कानून संसद बनाती है ये किसके अधीन आती है, यानी गृह मंत्रालय, अभी कौन है, अमित शाह, तो इनके अंतर्गत ये सब सब प्रक्रिया जो है अनुच्छेद 11 में कहा गया है। उसके बाद आते हैं, ये सब तो अनुच्छेद 5 से 11 हो गया। अनुच्छेद उसके बाद है कि नागरिकता प्राप्त करने की विधि।
कि आप किन किन प्रक्रिया के द्वारा आप नागरिकता ग्रहण कर सकते हैं और आपकी नागरिकता किन किन प्रक्रिया के द्वारा समाप्त हो सकते हैं, तो ये सब हम अगले क्लास में बताएंगे। बस आपको ये जानना है कि नागरिकता प्राप्त करने की पांच विधि है: जन्म के आधार पे, वंश के आधार पे, पंजीकरण के द्वारा, देशीकरण के द्वारा या विदेशी भूमि कोई अर्जित किया गया है, इसके इन पांच आधार पे नागरिकता आपको मिलती है। और नागरिकता समाप्त होने की तीन विधि है, या परित्याग यानी स्वतः त्याग कर दिए हैं, या पर्यावसान कर दिए हैं, या आपको क्या किया गया है, वंचित किया गया है। तो ये सब का फुल एक्सप्लेनेशन मैं अगले वीडियो में करूंगा। और।